नमस्कार, Papa Mummy Kitchen dot com में आप सभी का स्वागत है। गर्मियों के मौसम में अलग अलग तरह के cold drink और शरबत पीना सभी को अच्छा लगता है। तो आज मैं आपको saunf ke sharbat का premix बनाना बताऊंगी, जो कि बहुत ही किफ़ायती, आसानी से बनने वाला और असरदार premix है। इसी के साथ जो हम सामग्री इसमें use करेंगे वह शरीर को शीतलता प्रदान करती है और मस्तिष्क और पाचन तंत्र के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो आइए saunf ke sharbat का premix बनाना शुरू करते हैं। saunf ka sharbat बनाने के लिए हमने आधा कप सौंफ ली है। इस समय मैं आपको बता देती हूँ, जब भी आप सौंफ लें उसके अंदर जो पत्थर वगैरह होते हैं निकाल लें साफ, और इसके अंदर तिनके वगैरह होते हैं वो भी निकाल लें, जिसे एकदम साफ होनी चाहिए सौंफ। इसी के साथ सौंफ में कोई तरह का मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, तो सौंफ को आप कभी सेक करके नहीं लें। आजकल गर्मी का मौसम है तो बाहर धूप बहुत अच्छी होती है, तो आप धूप में इसे आधा घंटे के लिए फैला दें। यदि आपके इधर धूप नहीं आ रही हो तो घर के अंदर ही चाहे आप इसे एक घंटे के लिए फैला दें, जिससे इसकी नमी थोड़ी निकल जाएगी। फिर ये शरबत बनाएंगे तो साल भर भी ख़राब नहीं होता है। यदि आप इसे सेक करके बनाएंगे तो सेकने के कारण से इसका अरोमा थोड़ा कम हो जाता है, जिससे शरबत के अंदर इसका स्वाद अच्छा नहीं आएगा। अभी इस सौंफ को हम मिक्सी में डाल के पीस लेंगे। अब इस premix में कुल मिला के हम पांच सामग्री ऐड करेंगे और पांचों सामग्री हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी होती है। तो उसके क्या-क्या हमारे को फ़ायदे मिलेंगे वो भी दो-दो फ़ायदे मैं आपको बता दूंगी। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, ये सौंफ है हमारे पाचन तंत्र के लिए बहुत अच्छी होती है और गर्मी के मौसम में अच्छी ठंडक प्रदान करती है, तो इसलिए saunf ka sharbat ज़रूर पीना चाहिए। अभी इस सौंफ को हम पीस लेते हैं, पर यदि हम सौंफ को ऐसे ही पीसेंगे तो इसका अच्छा पाउडर बनके तैयार नहीं होगा। इसीलिए सौंफ को पीसने के लिए हमें शक्कर तो डालनी है, तो सबसे पहले इसके साथ हम शक्कर डाल देते हैं। आधा कप सौंफ लेते हैं तो उसके साथ में हमारे को उसकी चार गुना शक्कर लेनी है, तो ये हमने 2 कप शक्कर ली है। आप जहाँ तक हो सके मिश्री का इस्तेमाल करें, हमारे पास मिश्री नहीं है इसीलिए हम शक्कर ले रहे हैं। तो मिश्री अभी लेते हैं आप, तो मिश्री हमारे बॉडी के लिए बहुत ठंडक देती है। इसी के साथ मिश्री हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाती है। अभी हम थोड़ी-थोड़ी करके शक्कर इसमें डालेंगे, एक साथ में शक्कर नहीं डालेंगे। अभी हम 2 मिनट वेट करेंगे जिसे शक्कर अंदर सेटल हो जाएगी, उसके बाद में इसे खोलते हैं। आप देख पा रहे हैं ये शक्कर और सौंफ अच्छे से पिस गए हैं, पर क्या सौंफ एक बार में पूरी नहीं पिसती है, तो इसको हम छान लेंगे। अब इसे छानने के लिए हमने एक स्टैंडर्ड लिया है और बड़ा बर्तन लिया है, ये इसमें डाल देते हैं।
अब ये पीछे जो बच गया है ये सौंफ का ही पार्ट है और इसे मिंजी कहते हैं। तो इसको पीसने में थोड़ी प्रॉब्लम आती है, तो इसको दो तीन बार करके हम पीसेंगे। अभी इसी के साथ अब इसमें हम लगभग 20 इलायची डाल देते हैं। इसे मैं आपको बता देती हूँ, इलायची भी पाचन तंत्र के लिए अच्छी होती है। इसी के साथ हमारे बॉडी को ये डिटॉक्स करती है। और आप ये तो जानते ही हैं कि इलायची की तासीर ठंडी होती है, तो इलायची इसमें ज़रूर डालें और इसका फ्लेवर भी अच्छा आता है, जिससे मुंह में एक फ्रेशनेस रहती है। और इलायची आसानी से सभी के घर में मिल भी जाती है। तो अब इलायची को डाल देंगे। अभी इसमें डालने के लिए हमने डेढ़ चम्मच काली मिर्ची ली है। काली मिर्ची वैसे तो खाने में तीखी लगती है, परंतु इसकी तासीर बहुत ही ठंडी होती है और ये हमारे पाचन तंत्र के लिए भी बहुत ही अच्छी होती है। तो इस शरबत में आप ज़रूर डालें। ये इसमें डाल देते हैं। इसी के साथ इसमें अभी हम एक table spoon खसखस डाल देते हैं। खसखस हमारे ब्रेन के लिए बहुत ही अच्छी होती है। इसी के साथ हमारे बोन की स्ट्रेंथ को बढ़ाती है। ये खसखस भी इसमें हम डाल देंगे। अभी इन सबको पीसने के लिए हम शक्कर डाल देते हैं। शक्कर डालने से क्या सब आसानी से पीस जाएंगे। ये कुल मिला के हम 2 कप ही शक्कर ले रहे हैं, पर थोड़ा थोड़ा करके इसमें डाल रहे हैं। अभी इसको हम एक बार वापस छान लेते हैं। आप देख पा रहे हैं सभी चीज़ें शक्कर डालने से क्या आसानी से पिस जाती है, पीसने की हमारे को प्रॉब्लम नहीं होती है। अभी सभी चीज़ों की खुशबू इस समय बहुत ही अच्छी आ रही है। अभी इसको हमने छान लिया है, जो पीछे बच गया है इसको वापस एक बार पीस लेते हैं। अब जो पूरी शक्कर थी अभी इसमें डाल देते हैं। 2 कप शक्कर हमने पूरी इसमें डाल दी है और इसे ढक्कन लगा करके पीस लेंगे। इस तरह से हमारे saunf ke sharbat का premix बनके तैयार हो गया है। आप देख पा रहे हैं बहुत ही स्मूथ पीस के तैयार हुआ है। इसको आप 2-3 बार इस तरह से पीसेंगे शक्कर के साथ तो बहुत अच्छा पीस जाता है। इस तरह का premix बना करके आप एक लीक टाइट डब्बे में भर के रखेंगे तो ये साल भर भी ख़राब नहीं होता है। पर इसमें आपको यही चीज़ ध्यान रखना है, इसे मॉइस्चर से बचाना है, क्योंकि इसमें जो शक्कर है वो बहुत जल्दी मॉइस्चर पकड़ लेती है। इसीलिए आप इसे लीक टाइट जार में डाल करके रखें। अभी मैं आपको बताती हूँ इसे शरबत कैसे बना करके पिएं। अभी शरबत बनाने के लिए हमने 2 ग्लास ली है। एक में मैं आपको पानी से शरबत बनाना बताऊंगी और दूसरे ग्लास में मैं आपको दूध से शरबत बनाना बताऊंगी। तो सबसे पहले हम इसके अंदर बर्फ़ डाल देते हैं।
बर्फ़ ये आपके चॉइस पे है, आप डालना चाहे तो बर्फ़ डालें, नहीं डालना चाहे तो आप बर्फ़ नहीं भी डालें। अभी हम ग्लास में जो premix हमने सौंफ का बनाया है वो डाल देते हैं। तो हम दो टेबल स्पून इसमें डालेंगे और ये दो टेबल स्पून इसमें डाल दिए। एक ग्लास में दो टेबल स्पून सफिशिएंट है। और अभी इसमें हम पानी डाल देंगे। आप देख पा रहे हैं इसमें सौंफ का कलर बहुत ही अच्छा आया है। इसमें हमने कोई तरह का कलर मिक्स नहीं किया है, पीस का कलर दे के बहुत ही अच्छा आया है। इसको इस तरह से मिक्स कर लें। दूसरा मैं आपको दूध से बनाना बताऊंगी। इसमें भी हम सबसे पहले बर्फ़ डाल देते हैं और दो टेबल स्पून इसके अंदर हम जो premix बनाया है सौंफ का वो इसमें डाल देते हैं। अभी इसमें हम दूध डाल देंगे। और चम्मच से इसे मिक्स कर लेंगे। दूध के अंदर इसका कलर हमारे को नहीं दिख रहा है क्योंकि सौंफ का कलर इसके अंदर नहीं आता है, पर खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है और पीने में एकदम से जैसे हम thandai वगैरह बना के पीते हैं उसी तरह का टेस्ट इसके अंदर आएगा। बहुत स्वादिष्ट बन के तैयार होता है। यदि आपको thandai वगैरह पीने का शौक है तो ये दूध में शरबत आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। इस तरह से आप दूध में शरबत बना सकते हैं और पानी में बना सकते हैं, दोनों में इसका फ्लेवर और टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इस तरह का शरबत बनाकर रखने से फ़ायदा ये है कि जब भी आपको गर्मी में ज़्यादा गर्मी लग रही हो उस समय आप एक गिलास के अंदर इस तरह का शरबत बना के पियेंगे तो बॉडी को बहुत अच्छी ठंडक मिलेगी। तो आपको premix की रेसिपी कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के हमें ज़रूर बताएं। इसी तरह की अन्य रेसिपीज़ के लिए यूट्यूब पर Papa Mummy Kitchen को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसे ही दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.